नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास पाठक। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे जेएसएससी जेई की जो सिलेबस है वो क्या है, पूरी ए टू जेड सिलेबस की हम चर्चा करेंगे। मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल जितने भी सिलेबस है टॉपिक वाइज हम बात करेंगे और इसकी पीडीएफ फाइल मेरे Telegram channel analyze4u से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। मगर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, टॉपिक वाइज पूरी हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। और आगे इस चैनल पे आपको जनरल इंजीनियरिंग वाला जो पेपर है पूरी यहाँ पे आपको मिलने वाली है ऑथेंटिक वीडियोस। तो शुरुआत करेंगे सबसे पहले कि यहाँ पे कौन कौन सी पोस्ट की वैकेंसीज आने वाली है। ये आप छह पोस्ट देख पा रहे हैं, ये छह पोस्ट यहाँ पे वैकेंसीज आने वाली है। मोटर यान की अलग से वैकेंसी आती थी, अलग से पेपर आता था, उसको आप भूल जाइए। अब आपकी कॉमन पेपर होगी, ठीक है, जिसकी हम चर्चा आज अभी करने वाले हैं। यही सिलेबस आपका मोटर यान में भी रहेगा और जो जेई होता है सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल, ठीक है, और माइनिंग, इसके भी यहाँ पे हम एग्रीकल्चर में भी है साथ में। तो चारों की जो सिलेबस होगी बिल्कुल सेम होगी, यहाँ पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले देखिए आ, क्या है यहाँ पे सिलेबस। सबसे पहले एग्जाम पैटर्न को हम लोग पहले समझते हैं। यहाँ पे जो पद हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे जैसा कि हमने इन पदों के बारे में देखा एक से लेकर छह तक, ये सारे पदों के लिए सबसे पहले पेपर वन जो है वो कॉमन होगा। ये पेपर वन वाला जो कॉमन है, इसका मतलब ये दो पेपर होगा इसमें, ठीक है। पहले पीटी और मेंस होता था, अब पीटी मेंस नहीं होगा, सिर्फ एक ही एग्जाम लिया जाएगा जिसमें दो पेपर होंगे, paper one, paper two. Paper one जो है वो सबके लिए कॉमन रहेगा, मीन्स आप मैकेनिकल हैं, इलेक्ट्रिकल हैं, सिविल हैं, माइनिंग है, एग्रीकल्चर है या मोटर व्हीकल वाले, एमवीआई वाले हैं, सबकी यहाँ पे कॉमन रहेगी। क्या रहेगी इसमें? सामान्य अभियांत्रिकी, मतलब कि जनरल इंजीनियरिंग वाला पेपर जिसमें 80 प्रश्न रहेंगे। इसमें मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल हम बात करेंगे, पूरी डिटेल चर्चा करेंगे क्या क्या पूछा जाएगा इसमें। अस्सी प्रश्न रहेंगे। उसके बाद सामान्य ज्ञान रहेगा और सामान्य ज्ञान में 40 प्रश्न पूछे जाएंगे और उस टोटल मिला के हो गए 120 प्रश्न, जिसमें दो घंटे आपको दिए जाएंगे। आगे विषय होगा पेपर टू का अभियांत्रिकी, जिसे हम कहते हैं इंजीनियरिंग, तो 120 प्रश्न और दो घंटे आपको इसमें मिलेंगे। अब यहाँ पे पेपर टू वाला जो इंजीनियरिंग वाला है, जैसे आप मैकेनिकल के हैं, ठीक है, आप मैकेनिकल से भरना चाहते हैं तो आपको मैकेनिकल का पेपर इसमें पूछा जाएगा, पेपर टू में मैकेनिकल रहेगा। आप यदि इलेक्ट्रिकल के हैं तो इलेक्ट्रिकल के, सिविल है तो सिविल का पूछा जाएगा, ठीक है। क्या पूछा जाएगा आगे हम चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पे बता दें कि डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं या डिप्लोमा से ज्यादा आपके पास बीटेक और एमटेक की भी डिग्री है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं सिलेबस क्या है। सबसे पहले यहाँ पे जैसा कि हमने देखा कि पेपर वन, तो पेपर वन में सामान्य अभियांत्रिकी मतलब जनरल इंजीनियरिंग और दूसरा है सामान्य ज्ञान, तो इसकी हम पहले चर्चा कर लेते हैं। चलिए paper one, this is paper one, जिसमें 80 प्रश्न मैंने पूछा कि 80 प्रश्न यहाँ पे पूछा जाएगा।
इसमें जो है तीन चीजें पूछी जाएगी, सिविल की, इलेक्ट्रिकल की और मैकेनिकल की, ठीक है। ये तीन चीजें यहाँ पे पूछी जाएंगी। सिविल का सिलेबस आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, बिल्डिंग मटेरियल्स है, एस्टिमेटिंग है, कॉस्टिंग, एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग जो होती है, वैल्यूएशन है, सर्वेइंग है, तो आरसीसी डिजाइन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो इस तरह की चीजें यहाँ पे पूछी जाएंगी। पार्ट बी बी में मतलब कि पेपर वन में ही यह सिलेबस होगा। मैं फिर से बता दूं कि इलेक्ट्रिकल भी इसमें पूछा जाएगा, ठीक है। फिर से आप देख लें, ये जो 80 प्रश्न है ना, ये 80 प्रश्न में से आपके सिविल से भी पूछे जाएंगे इस सिलेबस से, इलेक्ट्रिकल से इस सिलेबस से पूछे जाएंगे और मैकेनिकल से आपके इस सिलेबस से पूछे जाएंगे। इसके लिए आप आर एस खुर्मी बुक जरूर ले लें। आर एस खुर्मी जो ऑब्जेक्टिव वाली बुक है वो जरूर ले लें। आर एस खुर्मी आप सर्च करेंगे ऑब्जेक्टिव तो आपको मिल जाएगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं आगे, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा कि 40 प्रश्न आपके सामान्य ज्ञान से पूछे जाएंगे, राइट। तो सामान्य ज्ञान से क्या क्या पूछे जाएंगे चलिए उसको हम लोग देख लेते हैं। तो सामान्य ज्ञान का जो पाठ्यक्रम है कुछ इस तरह का है। सबसे पहले सामान्य अध्ययन पूछा जाएगा, जिसमें आपके बहुत इंपॉर्टेंट है कि करंट अफेयर्स पूछे जाएंगे, ठीक है। और इसमें झारखंड का भी पूछा जाएगा और इंडिया का भी पूछा जाएगा और विदेश जो है इंटरनेशनल रिलेशन है आईआर से भी सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे INDIAN POLITY, ज्योग्राफी वगैरह, हिस्ट्री वगैरह भी पूछा जाएगा। इसके लिए मैंने कहा था कि ल्यूसेंट की बुक आती है ऑब्जेक्टिव की, वो बुक आप ले लीजिए, ल्यूसेंट सामान्य ज्ञान या ल्यूसेंट GENERAL KNOWLEDGE इंग्लिश में आती है। अब आगे हम लोग बात कर लेते हैं, इसी में सामान्य ज्ञान भी पूछा जाएगा और इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पूछा जाएगा, सामान्य गणित पूछा जाएगा जिसके लिए आपको ये वाली सिलेबस है, और मानसिक क्षमता जांच के लिए ये सिलेबस है, और उसके बाद है कंप्यूटर का मूलभूत ज्ञान, तो इसके लिए ये है। अब इसमें मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि सामान्य ज्ञान के लिए, सामान्य विज्ञान के लिए, कंप्यूटर के लिए, और इसके पहले जो था ये सामान्य अध्ययन के लिए, इसके लिए मैंने कहा था कि ल्यूसेंट की एक ऑब्जेक्टिव बुक आती है, ल्यूसेंट सर्च करिएगा, ल्यूसेंट ऑब्जेक्टिव GENERAL KNOWLEDGE, ठीक है, वो आपको मिल जाएगी, वो आप ले सकते हो। अब हम लोग बात कर लेते हैं पेपर टू की। देखिए पेपर वन सबके लिए कॉमन था, मगर पेपर टू जो है 120 प्रश्न होंगे। मैकेनिकल वाला का पेपर मैकेनिकल वाला सवाल पूछा जाएगा, इलेक्ट्रिकल वाला का इलेक्ट्रिकल, सिविल वाला का सिविल, ठीक है। तो ये मैकेनिकल की सिलेबस आप देख पा रहे हैं। सबसे पहले ये ध्यान रखेंगे, इलेक्ट्रिकल को ये सवाल नहीं पूछे जाएंगे, नहीं सिविल को पूछे जाएंगे। तो ये मैकेनिकल की सिलेबस आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद ये मैकेनिकल के ही सिलेबस है, थर्मल भी पूछा जाएगा। उसके बाद ये भी मैकेनिकल की ही सिलेबस है, थर्मल की आगे की सिलेबस इसमें आगे रैंकिन साइकिल वगैरह भी पूछा जाएगा, मैकेनिकल की ही है। फ्लूइड मैकेनिक्स पूछा जाएगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेते जाएं। मेजरमेंट ऑफ फ्लूइड प्रेशर जो है फ्लूइड, इसमें आर के बंसल की बुक आप ले सकते हो, बहुत अच्छी बुक है, आपको पता ही है। हालांकि आर एस कुर्मी से जरूर पहले कवर करें ऑब्जेक्टिव, उसके बाद ही इसे आर के बंसल को आप ले सकते हैं। उसके बाद प्रोडक्शन इंजीनियरिंग की बुक है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये सिलेबस में है, ये मैकेनिकल के लिए ही है।
उसके बाद हम लोग आते हैं सिविल पे। सिविल की आप सिलेबस स्क्रीन में देख पा रहे हैं, ठीक है, ये सिलेबस इसकी है। सिविल की आगे की सिलेबस इसमें ये दी गई है। उसके बाद इरिगेशन इंजीनियरिंग है, उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन भी इसमें पूछा जाएगा, तो इस तरह की सिलेबस सिविल की है। ये भी सिविल की सिलेबस है। उसके बाद ये भी, ये है इलेक्ट्रिकल की सिलेबस। अब देखिए इलेक्ट्रिकल को भी इसी तरह का सवाल पूछा जाएगा, जो इलेक्ट्रिकल वाले देंगे उनको पेपर टू में इलेक्ट्रिकल के सवाल कुछ इस तरह के पूछे जाएंगे। आप यहाँ पे सिलेबस देख पा रहे हैं, सिलेबस ये भी इलेक्ट्रिकल के सिलेबस है, ये भी इलेक्ट्रिकल के सिलेबस है, ये भी इलेक्ट्रिकल के सिलेबस है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.